नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि साधारण ब्याज कैसे निकालते हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन लेंगे और दो क्वेश्चन में आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा। बस वीडियो को आप भगाइएगा नहीं, स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, ठीक है। चलिए चालू करते हैं। मेरा क्वेश्चन दिया हुआ है कि चौंसठ सौ रुपये का सात पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक दर से एक बरस तीन माह का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हमको क्या करना है, पहले जो दिया गया हुआ है उसको पहले लिखना है, ठीक है। यहाँ पर बनाते हैं, चलिए पहले लिख लेते हैं दिया गया हुआ है, ठीक है। क्या क्या दिया हुआ है, देखिए मेरा मूलधन दिया हुआ है यहाँ पर चौंसठ सौ रुपये, ठीक है। तो इसको पी भी बोलते हैं और ये हिंदी में इसको मूलधन भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिख दीजिए पी कितना है, चौंसठ सौ रुपये, चौंसठ सौ रुपये, ठीक है। अब मेरा यहाँ क्या दर दिया हुआ है, ठीक है, दर, चलिए यहाँ लिख लीजिए, दर बोलते हैं और इसको आर भी बोलते हैं, ठीक है। और एक इस कितना दिया हुआ है, सेवन पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत, मतलब कि सेवन पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत बराबर पंद्रह बटा सात दूना चौदह प्लस एक पंद्रह, पंद्रह बटा दो प्रतिशत, ठीक है। अच्छा, अब मेरा दिया हुआ है एक टाइम दिया जो हुआ है, समय जो दिया हुआ है मेरा समय, इस समय को इंग्लिश में टी भी बोलते हैं, ठीक है, टी क्या दिया हुआ है, एक बरस तीन माह, ठीक है, एक बरस, एक बरस तीन माह, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मेरा वार्षिक दर बोल रहा है ना, वार्षिक दर, तो इसमें हम बारह से भाग लगा देंगे, ठीक है, बारह से इसमें भाग लगा दीजिए, ठीक है। अब इसको काटिएगा आप तो तीन चौका बारह, ठीक है, मतलब कि एक पूर्णांक एक बटा चार। तो इसको अगर सॉल्व कीजिएगा तो एक गुणे चार चार प्लस एक पाँच बटा चार बरस, ठीक है, हो गया, लिख लीजिए। चलिए अब क्या करना है कि जितना भी दिया गया हुआ है उसको फार्मूला बैठाएंगे, ठीक है। फार्मूला मेरा कितना है, यहाँ पर लिखिए, देखिए फार्मूला लिख रहे हैं, साधारण ब्याज का फार्मूला होता है पी गुणे पी गुणे आर गुणे टी बटा सौ, ठीक है। आपको इसी फार्मूला पर आपको जितना दिया हुआ है उसको डाल देना है। देखिए पी क्या है मेरा मूलधन, आर क्या है दर, और टी क्या है समय, है ना, यहाँ पर सब दिया हुआ है, बस इसको फार्मूला पर आप इतना डाल दीजिए, ठीक है। चलिए इसको डाल रहे हैं, कितना है मेरा पी, चौंसठ सौ, तो यहाँ पर कर दीजिए चौंसठ सौ। आर कितना मेरा है, पंद्रह बटा दो, तो पंद्रह बटा दो कर दीजिए, ठीक है। और समय कितना है, पाँच बटा चार, तो पाँच बटा चार कर दीजिए आप समय, ठीक है। अब हो गया। अब देखिए बटा में सौ है, है ना, सौ बटा में, ठीक है। तो अब यहाँ पर कर दीजिए आप, तो अब यहाँ पर कर दीजिए चौंसठ सौ गुने पंद्रह बटा दो गुने पाँच बटा चार गुने, अब इस सौ है ना, इसको भी कर दीजिए यहाँ पर एक बटा सौ, ठीक है। अब देखिए ये दो गो जीरो से ये दो जीरो कट गया, ठीक है। अब देखिए सोलह चौका चौंसठ कर जाएगा ये भी, सोलह चौका चौंसठ, ठीक है, दो अट्ठे सोलह कट जाएगा ये भी, ठीक है। अब कितना बच गया, आठ गुने पंद्रह गुने पाँच, ठीक है। अब इतना हो गया, आठ गुने पंद्रह गुने पाँच। अब इसको गुना कर दीजिए, ठीक है। कितना है, आठ गुने पंद्रह गुने पाँच, आठ गुने पंद्रह गुने पाँच, ठीक है। तो पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, और पचहत्तर गुने आठ, यहाँ पर कर दीजिए आठ से गुना, आठ पच्चीस चालीस के जीरो के और आठ सत्ते छप्पन, छप्पन चार साठ, कितना हो गया, छः सौ रुपया, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिख दीजिए, अब थोड़ा जगह कमी है इसलिए यहीं लिख दीजिए छः सौ रुपया, ठीक है। ऐसे ही इसको बनाइएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, उसमें पूरा समझ में आ जाएगा। देखिए क्वेश्चन आ गया, इसको बनाते हैं। बहत्तर सौ पचास रुपये का आठ प्रतिशत वार्षिक दर से तिहत्तर दिन का साधारण ब्याज क्या हो। तो इसको भी उसी तरह से करना है, ठीक है। तो पहले यहाँ पर लिख लीजिए क्या क्या दिया हुआ है आपका। आपको यहाँ पर P दिया हुआ है, ठीक है, P बराबर दिया हुआ है कितना, बहत्तर सौ पचास, ठीक है। अच्छा, आपको R भी दिया हुआ है कितना, आठ प्रतिशत, ठीक है। अच्छा, आपका दिया हुआ है T दिया हुआ है, T तिहत्तर दिन दिया हुआ है, ठीक है, तिहत्तर दिन दिया हुआ है। लेकिन हमको वार्षिक निकालना है, वार्षिक, तो इस दिन में हम बारह से तीन सौ पैंसठ से भाग कर देंगे, ठीक है। तो तिहत्तर में तीन सौ पैंसठ से आप भाग कर दीजिए, तीन सौ पैंसठ से जब भाग दीजिएगा ना तो ये आपका वर्ष में निकल जाएगा, ठीक है। भाग दीजिए इसको, अगर तीन सौ पैंसठ में तिहत्तर से भाग दीजिएगा ना तो आपका पाँच मरतबे ये कट जाएगा, ठीक है। तो आपका टी कितना हो गया, एक बटा पाँच बरस, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए फार्मूला तो बताए हुए थे, एक बार फिर से लिख देते हैं फार्मूला, ठीक है। इस फार्मूला पे आप पूरा जो दिया हुआ हो इसको डाल दीजिए, ठीक है।
कितना है, पी गुने आर गुने टी बटा सौ। इस फार्मूला पर जो भी जो भी दिया हुआ है आपको सब डाल दीजिए, आपका क्वेश्चन बन जाएगा। पी कितना है, बहत्तर सौ पचास गुने आर कितना है, आठ बरस आठ प्रतिशत की दर से है, और टी कितना है आपका एक बटा पाँच, ठीक है, एक बटा पाँच, और बटा में कितना आपका है, सौ है, है ना, यहाँ पर बटा में सौ। अच्छा, अब क्या करना है इसको कि फिर से इसको लिख लीजिए बढ़िया से, बहत्तर सौ पचास गुने आठ गुने एक बटा पाँच गुने एक बटा सौ, ठीक है, इसको इतना कर दिए, इतना हो गया। तो अब कोई कटने वाला है तो काट दीजिए। देखिए यहाँ पर जीरो ऊपर है, यहाँ भी जीरो नीचा है, तो एक जीरो से एक जीरो एक कट सकता है, ठीक है। अब देखिए, अब इस पाँच से इस सात सौ पच्चीस में आप लगाइएगा भाग तो कट जाएगा, तो पाँच एकम पाँच, ठीक है, अब बचे कितना इधर बाईस, तो पाँच चौका बीस, अब बच गया कितना दो, अब पचास पच्चीस, इस पाँच से एक कट गया एक सौ पैंतालीस मरतबे, ठीक है। अब देखिए अब क्या है, यहाँ भी काट सकते हैं आप, दो पंचे दस और दो चौका आठ, ठीक है, यहाँ काट दिए। अब देखिए इस पाँच से आप यहाँ काट सकते हैं, यहाँ पाँच दूना दस और पाँच नमा पैंतालीस, उनतीस, ठीक है। तो इसको आप गुना कर दीजिए, कितना बच गया अब उनतीस गुने चार बच गया, ठीक है। और इसको गुना करिएगा तो कितना हो जाएगा, नौ चौका छत्तीस के छः और हासिल तीन, और चार दूना आठ, आठ तीन ग्यारह, एक सौ सोलह रुपये आपका हो रहा है, ठीक है। तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।